शानदार Q1 result, जितने भी एनालिस्ट थे उनको, उनके एस्टिमेट्स को बीट करते हुए इस कंपनी ने शानदार Q1 results दिए हैं। 10.3% के एबिटा मार्जिन, जो कि तमाम एनालिस्ट के एक्सपेक्टेशन से या आप कह सकते हैं कि उनके अनुमान से काफ़ी शानदार था। मार्केट को के जो एस्टिमेट थे उसे बीट करके इस शेयर ने, इस कंपनी ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किए हैं। पिछले क्वार्टर में आप देख सकते होंगे कि थोड़े से इन्होंने, कह सकते हैं आप, थोड़ा सा वीक क्वार्टरली रिजल्ट पेश किया था और स्टॉक की ज़बरदस्त पिटाई हुई थी। उस समय मैंने कहा था स्टॉक वैल्यूएशन वाइज थोड़ा एक्सपेंसिव है, गिरावट होगी। 3000 के आसपास ये स्टॉक गया था, थर्टी वन, थर्टी टू हंड्रेड मैंने कहा था। ये स्टॉक का फंडामेंटल अच्छा है, बिजनेस मॉडल अच्छा है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव वैल्यूएशन में, लेकिन एक्यूमुलेशन की जा सकती है। वहाँ से स्टॉक दोस्तों काफ़ी अच्छा एक रनअप दिखा रहा है दोस्तों, और आप कह सकते हैं कि अब निवेशकों को ये समझ नहीं आ रहा कि क्या इन स्तरों पे निवेश करना चाहिए और Q1 में क्या ऐसी चीज़ थी तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थी और क्या कुछ मिस रहा है। क्योंकि देखिए जब रिजल्ट अच्छा सब कहने लगते हैं ना तो उसमें जो कंसर्न की चीज़ें होती हैं वो हम भूल जाते हैं। तो उसी, तो उसी कंसर्न की चीज़ों को आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज बात करने वाला हूं मैं डी मार्ट के ऊपर। डी मार्ट के ऊपर दोस्तों जब हम बात करेंगे, आप समझिए कि इसका रिजल्ट क्यों अच्छा आया। इतना ज़्यादा इन्फ्लेशनरी प्रेशर, इतना ई कॉम से आप कह लीजिए कंपटीशन, टफ कंपटीशन और प्राइसिंग कह लीजिए, प्राइसिंग जो रेस है उसमें इतना ज़्यादा स्टिफ कंपटीशन होना कि वो मार्जिन्स तक को इरोड कर रहा है। ऐसे में डी मार्ट के पास ऐसा क्या था, डी मार्ट के पास क्या ऐसा है जो इसे औरों से अलग करता है? तो मैं कहूँगा इसकी सबसे शानदार दोस्तों स्ट्रैटेजी, इनकी बिजनेस स्ट्रैटेजी। अगर आप इनकी बिजनेस स्ट्रैटेजी में देखेंगे तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है everyday low cost, everyday low price, everyday low cost, everyday low price. आप देखिए ये इतना शानदार बिजनेस मॉडल रहा कि इतने ज़्यादा इन्फ्लेशनरी प्रेशर होने के बावजूद इन्होंने जो शानदार सेट ऑफ नंबर्स प्रोड्यूस किए वो अपने आप में फिनोमिनल थे दोस्तों। और इस, इस बार के रिजल्ट में जो एक सबसे अच्छी बात ये भी थी दोस्तों, कोविड आने के बाद ये पहला ऐसा क्वार्टर था जो कंपनी का कहना है कि नो कोविड रिस्ट्रिक्शंस, या आप कह सकते हैं कि कोई भी नो कोविड डिसरप्शन ये क्वार्टर गया, यानी बिजनेस फुल फ्लेज हुए हैं और शानदार हुए हैं। तो आप देखिए कि इस क्वार्टर के अच्छे रिजल्ट आने के पीछे का ये भी कारण है कि इस, इस क्वार्टर में कोई भी कोविड के कारण कोई भी अप्स कह सकते हैं आप, ना लॉकडाउन हुआ ना लोकल लॉकडाउन, कुछ भी नहीं, कोई भी तरह का कोई भी इशू नहीं हुआ और कंपनी ने इस क्वार्टर को नो कोविड डिसरप्शन कहा है और इसलिए बिजनेस में आपको शानदार मजबूती देखने को मिल रही है।
अगर मैं आपके साथ अलग आने वाली चीज़ों की बात करूं तो आप समझिए कि जो डी मार्ट है दोस्तों, डी मार्ट का 60%, जी हाँ दोस्तों, अप्रॉक्सीमेटली 60% जो रेवेन्यू आता है वो इसेंशियल आइटम से आता है। और ये वो आइटम्स होते हैं जो इतने ज़्यादा इन्फ्लेशनरी माहौल के कारण भी इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि देखिए इसेंशियल, इसेंशियल आइटम्स तो आप लेंगे ही, भले ही थोड़ा कम लें, लेकिन आपको लेना तो पड़ेगा। और यहाँ पे वॉल्यूम्स में भी जंप आया है, तो जो कंपनी का आप कह सकते हैं डी मार्ट का जो 60% रेवेन्यू अप्रॉक्सीमेटली वो आता है इसेंशियल आइटम से, और वो इतने ज़्यादा इन्फ्लेशनरी माहौल के बावजूद एक काफ़ी अच्छे सेट ऑफ नंबर्स पेश कर पाया है। बात करूं ग्रॉस और एबिटा मार्जिन की, तो दोस्तों ग्रॉस और एबिटा मार्जिन जो है वो प्री कोविड लेवल तक आ गए, और ये, ये जो चीज़ है ये बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रही है कि आपका जो एबिटा मार्जिन और आपका जो, अ, ग्रॉस मार्जिन है उन दोनों, वो दोनों ही प्री कोविड लेवल में आ जाए। This is really huge huge, ठीक। लेकिन अगर मैं आपके साथ बात करूं कि इस कंपनी, ये जो कंपनी ने रिजल्ट दिखाए हैं इस पर क्या कोई खराबी नहीं थी, तो शुरू में आपको एक छोटी चीज़ बता दूं जो कि आप कह सकते हैं कि उतनी ज़्यादा रेलेवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी बतानी चाहिए कि जो पर स्क्वायर आप कह सकते हैं पर स्क्वायर फीट जो रेवेन्यू है वो इस बार प्री कोविड लेवल तक नहीं आया है दोस्तों, ठीक है। ये आप कह सकते हैं एक फन फैक्ट के नाम पे भी ले सकते हैं। और अगर मैं आपके साथ आ, आगे चर्चा करूं इस शेयर के ऊपर कि भाई और क्या इसमें रहा है, तो देखिए इसमें अगर आप देखेंगे तो जो इसके ओल्डर, जो पुराने कह सकते हैं आप, जो इसके स्टोर्स हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा बिजनेस किया है इस बार। जो पुराने स्टोर उनके ऑलरेडी थे, क्योंकि जब मैं आपके साथ बताऊंगा कि कितना ज़्यादा एग्रेसिव है नए स्टोर्स ओपन कर रहे हैं उसके बारे में आगे तरफ बात करूंगा, लेकिन अभी सिर्फ आपके साथ चर्चा करता हूं कि जो पुराने स्टोर्स थे उनमें भी शानदार रिवाइवल हुआ है, शानदार सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि ओवरऑल ही डी मार्ट ने बहुत बहुत अच्छा इस क्वार्टर में बिजनेस किया है, ठीक है। और आप देखिए कंसर्न क्या है इसके, जो मैंने आपको पहले बताया, ऑनलाइन कंपटीशन लगातार बढ़ रहा है और ये डी मार्ट के लिए कंसर्न था। और निवेशक इसी बात को लेकर के आप कह सकते थोड़े से शेयर को अब आप कह सकते हैं आशंकित रहते हैं कि जिस तरह से लगातार ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ रही है, जिस तरह रिलायंस मार्ट आ रहा है, रिलायंस नई नई चीज़ें आप कह लीजिए, अब जियो मार्ट आ रहा है, ऐसे में डी मार्ट कहाँ टिकता है, ये इसके लिए बहुत बड़ा कंसर्न था। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कितनी शानदार लेवल में डी मार्ट धीरे धीरे ही सही एक पुख्ता काम कर रहा है दोस्तों, और कह लीजिए शॉर्टकट नहीं बल्कि एक लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी बना रहा है डी मार्ट। और देखिए आर के धमानी जी का आपको पता होगा, बहुत ही ज़्यादा पेशेंट हैं, बहुत ही शानदार बिजनेस स्ट्रैटेजिस्ट हैं। तो किस तरह ऑनलाइन में जो ये आप कह सकते हैं हीट फेस कर रही है कंपनी डी मार्ट, उसे कितने अच्छे तरीके से वो टैकल कर रहे हैं, ठीक है। और देखिए जो इस बार क्वार्टर वन के जो फाइनेंशियल 23 के जो रिजल्ट आए ना, उसका जो रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट डबल रहा है पिछले साल के मुकाबले। रीज़न लो बेस, आपको पता होगा पिछले साल जून क्वार्टर में जो सेकेंड वेव आई वो कितनी घातक थी, तो इसी कारण इतने ज़्यादा लो बेस के कारण जो इस बार क्वार्टर वन में जो रिजल्ट निकल के आए हैं फाइनेंशियल 23 के, वो रेवेन्यू ऑलमोस्ट डबल रहे हैं, ठीक है। तो डबल रहे हैं, इसको सुन के एकदम खुश नहीं होना है। इसके पीछे का रीज़न ये है कि भाई पिछले क्वार्टर में सेकेंड वेव आई थी कोविड की, वो कितनी घातक थी वो याद करने में भी रूह कांप जाती है दोस्तों। तो इसी कारण लो बेस कारण काफ़ी अच्छे set of number year on year में दिख रहे हैं, ठीक है। बात करें अगर जो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि, अ, थोड़ा सा विदाउट डिस्ट्रप्शन कोविड था, जो कौन सा क्वार्टर था दोस्तों, वो था फाइनेंशियल 21 का दिसंबर क्वार्टर। उससे अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप कह सकते हैं कि हाँ भाई 9% का रेवेन्यू अपटेक आपको देखने को मिल रहा है, जो कि एक ये भी एक डिसेंट नंबर है, ठीक है। यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस में जो डबल इंक्रीज दिख रही है वो लो बेस के कारण है, लेकिन हाँ अगर near Covid disruption zero, zero Covid disruption की बात करेंगे तो रेवेन्यू लगभग 9% की आपको जंप दिख रही होगी, ठीक है। और देखिए इस जो तेज़ी आपको दिख रही है, आपको पता होगा कि भाई ऑफिस खुल गए हैं, स्कूल्स खुल रहे हैं, तो इसने भी, इस फैक्टर ने भी एक बहुत अच्छा, मैं कहूँगा, एक पॉजिटिव रोल अपनाया है और आपको अच्छे सेट्स ऑफ नंबर देखने को मिल रहे हैं। अब बात करते हैं अगली चीज़ की, वो है एक्सपेंशन, ग्रोथ। भाई जितने स्टोर हैं उसमें तो हैं ही अच्छे, आने वाले समय में कितने एग्रेसिव होकर के एक ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर मैं आपको डेटा बताऊं तो आप समझिए, फाइनेंशियल 22 के कह लीजिए सेकेंड हाफ में, ठीक है, फाइनेंशियल 22 के सेकेंड हाफ में इन्होंने 32 न्यू स्टोर्स खोले हैं। कितने स्टोर दोस्तों? 32 नए स्टोर, ठीक। और फाइनेंशियल 23 के क्वार्टर वन में इन्होंने आप कह सकते हैं 10 नए स्टोर खोले हैं, ठीक। यानी फाइनेंशियल 22 के सेकेंड हाफ में देखेंगे आप 32 नए स्टोर हैं और जो ये क्वार्टर गया है क्वार्टर फर्स्ट में 10 नए स्टोर खोल रहे हैं। और आप एक चीज़ समझिए कि डी मार्ट का अगर 2019 से अगर बात देखेंगे ना, उसके बाद इन्होंने काफ़ी अच्छा कह लीजिए बड़े स्टोर्स जो ज़्यादा अच्छे से डिज़ाइन हो, जो ज़्यादा कैपेसिटी झेल सकते हो और ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो, ये उन तरह के स्टोर खोलते हैं दोस्तों फाइनेंशियल 29 आपके लिए फाइनेंशियल 19 के बाद। और कंपनी का ये प्लान है कि आने वाले 3 सालों में, ठीक से सुनिएगा दोस्तों, आने वाले 3 सालों में कंपनी 30 नए, अब माफ़ कीजिए 120 नए स्टोर खोलने वाली है। यानी आने वाले 3 सालों में आप एक ज़बरदस्त एक्सपेंशन विजिबल का देखने वाले हैं डी मार्ट की। और आप देखिए कि जो डी मार्ट है, मैंने आपको बताया था कि भाई इसको सबसे ज़्यादा थ्रेट कहाँ से मिल रहा है, वो है ऑनलाइन से। तो कंपनी का मैं बता दूं आपको, कंपनी ने इसको टैकल करने के लिए डी मार्ट रेडी करके एक ऑनलाइन पोर्टल भी खोला है। डी मार्ट रेडी, जैसे आप ऑनलाइन ग्रोसरी आप कह लिए ऑर्डर करना है तो उसी के लिए डी मार्ट रेडी है। अच्छी चीज़ मुझे ये लगती है दोस्तों कि कंपनी ना एकदम से एक्सप्लोड नहीं कर गई, हर जगह अपने कह लीजिए सर्विस खोल लिए और पूरा लग गए। इससे ना आप कोई अच्छे से अपना पहचान अलग बना पाते हैं, क्योंकि आप डी मार्ट हैं, आपके ब्रांड वैल्यू में एक धब्बा नहीं लगना चाहिए। तो इन्होंने शुरू में ट्वेल्व मेजर सिटीज़ पकड़ा, वहाँ पे अपने बिजनेस को बढ़ाया, वह भी वो वहीं पर कह लीजिए आप ट्रेड कर रही हैं, आप कह सकते हैं वहीं पे पूरा बिजनेस कर रही हैं ट्वेल्व मेजर सिटीज़ में डी मार्ट रेडी के नाम से। हाँ, कंपनी आने वाले समय के लिए जो छोटे शहर हैं वहाँ पे छोटा सा एक्सपेंशन पायलट प्रोजेक्ट चलाती रहती है और फीडबैक ले रही है कि क्या आने वाले समय और अच्छा कर सकते हैं, जो मुझे लगता है अपने आप में फिनोमिनल है दोस्तों। ठीक है, अब देखिए, और अगर एक चीज़ कंसर्न की बात करूँ तो कंपनी के जो इसेंशियल आइटम के वॉल्यूम्स हैं वो ठीक है, रेवेन्यू अच्छा है, लेकिन जो डिस्क्रिशनरी आइटम्स हैं, जो अपैरल्स हो गए, आप कह लीजिए लाइफस्टाइल हो गए, प्रोडक्ट्स हो गए, इसके वॉल्यूम्स में अभी भी प्री कोविड लेवल नहीं आया है, डाउन साइड में ही है। लेकिन ओवरऑल अगर मुझसे आप बात करेंगे, डी मार्ट ने शानदार सेट्स ऑफ नंबर पेश किए, हर तरह से एक आप कह सकते हैं बहुत ही अच्छे नंबर्स हैं, एबिटा मार्जिन अच्छे रहे हैं, कंपनी के क्या लीजिए ग्रोथ स्टोरी बहुत पॉजिटिव लग रही है, कंपनी के जो ओल्डर जो स्टोर्स हैं स्टोर्स हैं वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, फुटफॉल बहुत अच्छी हो रही है और ये तमाम चीज़ें। और आप समझिए जब महंगाई बहुत ज़्यादा हो जाती है दोस्तों, इन्फ्लेशनरी माहौल बढ़ जाता है, वो स्टोर जो सबसे अच्छा दाम दे सकते हैं लोग वहीं जाना पसंद करते हैं। और आपको पता होगा महंगाई कह लीजिए आसमान तोड़ रही है और लोगों के पास जो पैसे दोस्तों, जो कह सकते हैं मनी है, वो तो लिमिटेड है, तो इन्फ्लेशन को बीट करने के लिए इन्हें डी मार्ट जैसा स्टोर चाहिए और इसीलिए डी मार्ट इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन के बावजूद अपना आप जो कह सकते हैं जो वॉल्यूम्स है उसे बरकरार रखा, जो रेवेन्यू है उसमें अच्छा खासा इंक्रीज़ किया। सो फॉर मी दोस्तों, शेयर प्राइस के अगर हट के बात करें, ग्रोथ प्रोस्पेक्टस बहुत अच्छा है, बहुत ही शानदार कंपनी, फंडामेंटल साउंड कंपनी है। स्टॉक प्राइस ऊपर नीचे दोस्तों होते रहेंगे, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में निवेश करना है तो स्टोरी समझिए। मैंने आपको एक एक पॉइंट करके समझाया क्या अच्छी चीज़ें थी, क्या पॉजिटिव चीज़ें थी। देखना ही होगा आने वाला एक दो क्वार्टर में क्या कंपनी इसी तरह के अच्छे नंबर पेश करती है। चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दें ताकि अगर कुछ भी नेगेटिव आता है तो मैं आपको बता दूं वीडियो बना करके, और रिजल्ट अगली बार कैसे आएगा ये हम और आप एक साथ देखेंगे। तो यदि आपको मेरी छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।